सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा है आप सब अपने स्थान पर कुशल मंगल होंगे। आज हम त की कहानी लेकर आए हैं। किसकी कहानी लेकर आए हैं बच्चों? त की कहानी लेकर आए हैं। तो शुरू करें हम अपनी त की कहानी। एक बार तुकाराम अपनी पत्नी और बेटी तन्नू के साथ तिलक नगर में रहता था। कौन रहता था? त से तुकाराम अपनी पत्नी और बेटी त से तन्नू के साथ कहाँ रहता था? त से तिलक नगर में रहता था। जो तन्नू थी वो बचपन से ही बहुत तंदुरुस्त, तेज और ताकतवर थी। क्या थी तन्नू बचपन से ही? बहुत त से तंदुरुस्त, त से तेज और त से ताकतवर थी। उसको तरबूज खाना बहुत पसंद था। क्या खाना बहुत पसंद था बच्चों? उसे त से तरबूज खाना बहुत पसंद था। उनके पास तीन गाय और तीस बकरी थी। क्या थी उनके पास? त से तीन गाय और त से तीस बकरी थी। उनका जो घर था वो तालाब के तट के पास एक तंग गली में था। कहाँ घर था उनका? त से तालाब के त से तट के पास एक तंग गली थी, वहाँ उनका घर था। उसके घर में एक तस्वीर थी जिसमें तेजस्वी तांगे पर बैठा था। उसके हाथ में एक तलवार थी। क्या थी? घर पर उसके एक त से तस्वीर थी और उसमें त से तेजस्वी त से तांगे पर बैठा था और उसके हाथ में क्या थी? एक त से तलवार थी। जो तन्नू थी उस तन्नू के घर पर एक पुरानी तिजोरी भी थी जिस पर एक ताला लगा हुआ था जिसे तोड़ना बहुत मुश्किल था। तिजोरी के ऊपर तराजू भी छिपा हुआ था। क्या था? जो उसके घर पर एक पुरानी त से तिजोरी थी और उस पर क्या था? एक त से ताला लगा हुआ था और तिजोरी के ऊपर एक त से तराजू भी छिप छपा हुआ था। तन्नू की माँ सुबह तांबे के लोटे से तुलसी को पानी देती थी और तप करती थी। क्या करती थी तन्नू की माँ? हर सुबह त से तांबे के लोटे से पानी देती और त से तप करती थी। आज तेरह तारीख थी और तीज का त्यौहार था। क्या था आज? आज त से तेरह, त से तारीख थी और तीज का त्यौहार था। जो तालाब था उसके दूसरी तरफ़ एक तंबू में तीज का कार्यक्रम किया जा रहा था। एक मोटे तने वाले पेड़ पर झूला लगाया, जिस पर एक तोता रहता था। क्या किया गया? जो तालाब था उसकी दूसरी तरफ़ एक त से तंबू लगाया गया, जहाँ पर त से तीज का त्यौहार का कार्यक्रम किया गया और एक मोटे तने वाले पेड़ पर झूला लगा दिया गया, जिस पर कौन रहता था बच्चों? तोता रहता था। सभी तीज मनाने के लिए तैयार होकर वहाँ पहुँच गए। तन्नू ने भी अपना नाच दिखाकर बहुत सारी क्या बटोरी बच्चों? वहाँ पर तालियाँ बटोरी और उससे एक तोहफा भी मिला। किसमें मिला तोहफा? इनाम में। उसने क्या बटोरी बच्चों? त से तालियाँ और इनाम में त से तोहफा पाया। उसके बाद सभी जो है वहाँ पर ताज़ी हवा में बैठकर तेल में बने हुए तरह तरह के तीखे पकवानों को खाने लगे, उनका आनंद लेने लगे। तभी उसकी नज़र तालाब में तैर रहे बत्तखों पर पड़ी। किस पर पड़ी बच्चों? तालाब में तैर रहे बत्तखों पर पड़ी। तूफ़ान के बादल गरजने से उसका ध्यान बत्तखों से हटा और वो घर वापस आ गई। घर पर आकर उसने मीठा मीठा तरबूज खाया और त से तकिया लेकर सो गई। क्या लेकर सो गई बच्चों? त से तकिया लेकर सो गई। तो बच्चों, हमारी कहानी यहीं पर समाप्त होती है। अब हम कुछ शब्दों की दोहराई करेंगे जो हमने इस कहानी में किए हैं। तो बच्चों, शुरू करें। देखो बच्चों, ये कौन है? हाँ, ये तन्नू है। और तन्नू को क्या पसंद था? त से तरबूज खाना पसंद था। और तन्नू के घर पर क्या लगी हुई थी? तस्वीर लगी हुई थी। और तस्वीर में कौन था? तेजस्वी। किस पर था? तांगे पर। और उसके हाथ में क्या थी? तलवार थी। और देखें बच्चों, और क्या है इसमें? ये देखो, ये क्या है बच्चों? ये है तराजू। और तराजू जो था वो कहाँ लगा हुआ था बच्चों? हाँ, ये देखो, ये क्या है? तिजोरी। तिजोरी पर क्या लगा था? तराजू लगा हुआ था। और ये क्या है बच्चों? त से तलवार। ये कहाँ थी? तस्वीर में लगी हुई थी। तो बच्चों, हमारी कहानी और शब्दों की दोहराई यहीं पर समाप्त होती है। आप इन शब्दों की दोहराई और कहानी की दोहराई घर पर करें। हम अगली कहानी के साथ मिलेंगे। तब तक बाय बाय।